नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। केंद्र सरकार ने हाल ही में फॉरेस्ट कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल को लोकसभा में पेश किया। साथ ही साथ इससे जो जुड़ी हुई जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी है उसने सजेशंस मांगे जनता से ताकि वो इसके इसमें अपने सजेशंस को ऐड करा सके या फिर जो उनको लगता है कि आपत्तियाँ हैं उनकी उनको दर्ज करा सके। आपको ये बता दें कि इन इस बिल के माध्यम से सरकार ना सिर्फ जंगलों की परिभाषा को बदलने जा रही है बल्कि बहुत सारी शक्तियाँ सरकार के पास आ जाएंगी जिसके तहत वो आदिवासी इलाकों में ज़मीन को और फॉरेस्ट को डी रिजर्व कर पाएगी। हमारे साथ बात करने के लिए हैं विक्रम सिंह। विक्रम ऑल इंडिया खेत मजदूर यूनियन के जॉइंट सेक्रेटरी हैं और भूमि अधिकार आंदोलन से भी जुड़े हुए। विक्रम सर, न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए आपका शुक्रिया। अगर हम इन अमेंडमेंट्स को या इस अमेंडमेंट बिल को देखते हैं तो हमें आ, कुछ चीज़ें जो हैं समझ में आती है। आप लोगों एक चीज़ तो हमें ये समझ में आती है कि और जो आप लोगों की भी आपत्ति है कि सरकार जंगलों की पूरी परिभाषा को जो है बदलने की कोशिश कर रही है। तो पारंपरिक तौर पर ये परिभाषा जो है, चाहे वो फॉरेस्ट राइट्स एक्ट का सवाल हो या फिर पहले के जो एक्ट है उनका सवाल हो, ये परिभाषा क्या थी जो ये अमेंडमेंट बिल बदल देगा और आप लोगों की आपत्ति क्या है?
देखिए, हालांकि पिछले एक्ट ने भी परिभाषित नहीं किया था जंगलों को, ये बाद में परिभाषित किया गया, पर एरिया नोटिफाई किया था कि कौन से एरियाज जंगल में हैं, जो बाद में अदालत ने उसको एक्सपेंड किया था, उसमें अतिरिक्त एरियाज ऐड किए थे। अभी के जो बदलाव पेश कर रहे हैं उसमें ये बता रहे हैं कि बहुत सारे एरियाज, मसलन कि जो आपके रेलवे ट्रैक के आसपास हैं, जहाँ पर यातायात होता है, जो सड़कें निकलती हैं, ए बी, वो ये बोल रहे हैं कि जितने भी आपके इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल है या फिर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, उनके हंड्रेड किलोमीटर्स के आसपास के जो एरियाज़ हैं वो अब फॉरेस्ट उसको कंसिडर आप नहीं करेंगे। वहाँ पर किसी भी तरह की कंस्ट्रक्शन करने के लिए, जिसको बोल रहे हैं रणनीतिक राष्ट्रीय महत्व की जो कंस्ट्रक्शन है, उसके लिए आपको किसी से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट या पंचायत के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, आप वो कर सकते हैं। अगर आप इसको देखें तो लगभग इसी जो कैलकुलेशन हुआ है, जो आप बोल रहे हैं कि आ, आपका जो रणनीतिक जो आप कंस्ट्रक्शन के लिए बोल रहे हैं, वो 1.3 मिलियन आपका जो हेक्टेयर है उसके आसपास का एरिया वो बैठता है, जो बहुत बड़ा एरिया है,
तेरह लाख हेक्टेयर का है।
हाँ, हमारा मानना ये है, इसके अंदर हमारे ऑब्जेक्शन ये है कि आप जो एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट है जिसको अगर आपने डी नोटिफाई करना है, डी रिजर्व करना है, जिसके लिए एक प्रोसेस था पहले, उस प्रोसेस को आपने बाईपास करने के लिए ये आप अमेंडमेंट्स लेके आए हैं, जिसमें आप पहले ही बता रहे हैं कि ये जो एरिया है, जो बहुत बड़ा एरिया है, ह्यूज चंक ऑफ एरिया है, जो आप फॉरेस्ट से बाहर ही कर दे रहे हैं। आप उसको बोलिए परिभाषा बदल रहे हैं या यूँ बोलिए कि उसको पहले से ही सुरक्षित कर रहे हैं कॉरपोरेट्स के लिए, प्राइवेट घरानों के लिए। तो ये एक तरह से जो पूरे अमेंडमेंट्स इसके अंदर आए हैं, ये द्वार खोलता है कारपोरेट्स के लिए, पहले से भी है। पहले आप उसको इम्पैक्ट असेसमेंट कमेटी के पास जाना पड़ता है, पंचायत का कंसल्ट लेना पड़ता है, पूरा उसके अंदर प्रोसेस है, उस प्रोसेस से छूट देता है ये ये छूट देता है और सीधा कब्जा देने के लिए ये रास्ता खोल रहा है कि हमारा जो जंगल है, जंगल नहीं है, ज़मीन भी है, वहाँ की जैव संपदा भी है, वहाँ का विविध जैव विविधता भी है, उसके ऊपर वो कब्जा देता है। ये दूसरा जो हमारी आपत्ति है, ये फॉरेस्ट किसके हैं? ये फॉरेस्ट भारत के हैं और फॉरेस्ट के अंदर रहने वाले जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, जो आदिवासी हैं, वो उनके हैं।
हम्म।
पहला हक उनका है और उन्हीं का हक है कि ये कहाँ जाएँगे कहाँ नहीं जाएँगे। जो पहले जितने भी कानून थे 1980 का, उसके बाद जो आपका विशेष तौर पे फॉरेस्ट एफ आर ए जो है 2006, जो विशेष तौर पे इसके अंदर महत्व है, इस पूरे अमेंडमेंट्स के अंदर उसके बारे में कहीं बोला नहीं है, क्योंकि वो हक देता है आदिवासी को, जंगल में अंदर रहने वाले जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं उनको, उनके प्रोड्यूस के ऊपर भी, ज़मीन के ऊपर भी उसका क्या भविष्य होगा, ये तय करने का काम भी उनकी ग्राम सभा को देता है वो। तो ये इसके अंदर मेंशन नहीं है, इसका ये मतलब है ये पूरी प्रोसेस को, प्रक्रिया को बाईपास करता है और पूरी तरह से गैर जनवादी है।
नहीं, अब आते हैं आपके ही सवाल पे, है ना? तो आप जो ये कह रहे हैं कि रेल ट्रैक्स के लिए जो है अगल बगल का या फिर सिक्योरिटी प्रोजेक्ट्स के जो हैं उनके लिए जो है ज़मीन छोड़ने का सवाल है। सरकार की अगर हम मानते हैं तो सरकार ये कह रही है कि सुरक्षा बल जो हैं उनके ऊपर लगातार हमले हो रहे हैं, फौजों के ऊपर भी जो है लगातार हमले हुए हैं और उनसे निपटने के लिए आपको कैंप्स बनाने की ज़रूरत है। और इसी तरीके से हम देखें कभी जो ये जो चंबल का इलाका होता था वहाँ पे जो है रेलवे लाइंस बिछाई गई ताकि साउथ से आने वाली जो ट्रेनें हैं उनके लिए सुगमता बन सके और सारी चीज़ें हो सके। तो इसमें क्या आपत्ति है आप लोगों की?
आपत्ति साहब इसमें इसलिए है कि आप उसको कीजिए ना, आपको रोक कर रहा है, आप प्लान लेके आइए, आप जनता के साथ चर्चा कीजिए, हो कैसा रहा है।
हम्म।
सिंपल मैं उदाहरण दूँ, अभी आप बोल रहे थे कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट्री कमेटी ने इसके बारे में सुझाव मांगे हैं, सुझाव किससे मांगे हैं?
हम्म।
पहला सुझाव अगर मांगने हैं तो जिन लोगों की से सुझाव आपने चाहिए उनकी भाषा में होना चाहिए। ए, बी, जिन लोगों के लिए है उनके सुझाव आने के लिए उतना समय चाहिए। अभी इन्होंने एक डेडलाइन दे दी है, हम जैसे ऑर्गेनाइजेशन, कुछ एन जी ओज, कुछ नेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो उसको पढ़ के तो सुझाव दे देंगे, पर जिनके जीवन को प्रभावित करता है ना तो ये नोटिफिकेशन तक पहुंचेगी, ना वो इसको पढ़ पाएंगे। अभी तो कोर्ट में आज मामला भी था, ना वो पढ़ पाएंगे ना वो सुझाव दे पाएंगे। इसी तरह जिनका जंगल है वो तय करेंगे कि उन्होंने देना है कि नहीं देना है। आप जाइए प्रोसेस के अंदर, अभी तक तो रेल बनता था, अभी तक भी तो पूरा कंस्ट्रक्शन होता है, पर मसला क्या है? मसला ये है कि जो इंटर इम्पैक्ट असेसमेंट कमेटी है उस प्रोसेस को निकालना, आपने बनाना है तो इम्पैक्ट असेसमेंट होना चाहिए ना, उसका क्या प्रभाव होने जा रहा है, क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, जो लोग आप उनको हटा रहे हैं उनको कहाँ बसाना है आपने, उनके लिए क्या ऑल्टरनेट है, उस पूरी प्रक्रिया को आप निकाल रहे हैं। और ये जो शब्द हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है, रणनीतिक राष्ट्रीय महत्व के। अब कौन डिफाइन करेगा?
अब अदानी जी को किसी खान से कोयला निकालना है तो आप उसको बोलेंगे कि राष्ट्रीय संपदा है, राष्ट्रीय महत्व की चीज़ है, पर वो कौन कर रहा है ये? और इसको आप जोड़कर देखिए कि पूरे का पूरा जो सेना के अंदर जो उसका प्राइवेटाइज किया जा रहा है, उसके काम आने वाले समय में कौन करने वाले हैं? ये पूरे का पूरा जो कॉरपोरेट्स को ठेके दिए जा रहे हैं, इनको इनकी सुगमता के लिए, ये इनकी सुगमता के लिए है। भारत के अंदर तो ये चलन हो गया है कि आपने कुछ भी करना है तो सेना के साथ जोड़ दीजिए, आप राष्ट्रीय महत्व के साथ जोड़ दीजिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
पर जो इसकी असल मंशा है वो मंशा इसी से झलकती है क्योंकि आप पूरा जनवादी प्रक्रिया को बाईपास करने की कोशिश कर रहे हैं। आप दिल्ली से बैठ के एक फतवा जारी कर देंगे कि यहाँ पर ये प्रोजेक्ट बनना है, ना राज्य राज्य सरकार माइंड इट, ना राज्य सरकार, ना वहाँ के स्थानीय जो बॉडी है वो, और ना ही वहाँ की पंचायत। और शेड्यूल फाइव और सिक्स के अंदर ये राइट है, संवैधानिक राइट है उन एरियाज का, ये इसको आप काट नहीं सकते हैं। पर इसके ज़रिए आप उसको जो पूरी की प्रक्रिया है उसके खिलाफ जा रहे हैं और उनसे छीन रहे हैं उनकी संपदा।
अब आते हैं दूसरे सवाल पे ना, आप आते हैं हिमाचल से और हम हम ये देखते हैं कि हिमाचल में जो जंगल हैं उन पे भी एक तरीके का हमला है, है ना? तो आप ये कह, और आपकी बात को ही अगर मैं एक्सपेंड करता हूँ तो आप ये कह रहे हैं कि किसी भी बहाने से आप जमी, ज़मीन ले सकते हैं आप। तो हम ये चाहते हैं कि आप एक्ट के बिल के माध्यम से उन क्लॉज को समझाइए कि ये किस तरीके से होगा।
देखिए, पहले मैं जो बोल रहा था कि भारत के अंदर अगर आप देखेंगे आदिवासी और जंगलों का जो रिश्ता है, आदिवासी को और जंगल को आप अलग नहीं कर सकते हैं। उनका जीवन है वो, हमारे लिए वो वन संपदा है, हमारे लिए वो आर्थिकी है, पर ये उनका जीवन है, उनकी संस्कृति है, उनके जीवन से जुड़ी हुई चीज़ है। ऐतिहासिक तौर पे उनका हक रहा था, पर ये जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट आया उसके बाद, उसके बाद वो उनके हक छीन के अंग्रेज ने ले लिए। अगर आप उसको पढ़ेंगे तो उन्होंने नहीं बोला कि उनको कंजर्वेशन करना है, उन्होंने बोला था कि उनको उससे इकोनॉमी को स्ट्रेंथन करना है, उससे रेवेन्यू जनरेट करना है। वो हुआ आज़ादी के बाद सोचा कि वो मिलेगा, पर आज़ादी के बाद राज्य सरकार और केंद्र सरकारों के पास चला गया। फिर ये जो 1980 का एक्ट आया उसके बाद तो ये आपका केंद्र सरकार के पास चला गया। पहली बार 2006 का जो फॉरेस्ट राइट एक्ट आया, एफ आर ए आया, उसका जो आप अप्रोच पेपर पढ़ेंगे उसमें लिखा है जो हिस्टोरिकल इनजस्टिस है इसको ठीक करने के लिए एफ आर ए लाया है, जिसमें आप उनके राइट्स इस्टेब्लिश करेंगे। सच्चाई क्या है, आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आज भी जो दावे किए हैं, दावे में से 50% सेटल हुए हैं, 50% सेटल हुए हैं, आज भी उनके हक नहीं मिले हैं, उनको नहीं, हाँ, उन पट्टों की बात मैं बोल रहा हूँ, उनको नहीं अभी भी मिले हैं एफ आर ए के बाद भी।
तो आप पट्टों की बात कर रहे हैं।
इसके जरिए आप एफ आर ए को दरकिनार कर रहे हैं, आप इसको कोई गुंजाइश ही नहीं बच रही है, क्योंकि वो एरिया पूरे के पूरा एरिया आपने बोलना है कि हमने हंड्रेड किलोमीटर्स के अंदर आपने वो लगाना है प्लांट तो वहाँ के जो आपके आदिवासी हैं, जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, उनके राइट तो चले गए ना, उनकी पंचायत के राइट चले गए, जो पैसा के अंदर उनको मिले थे वो सारे राइट उनके चले गए। इस तरह ये ये छीनता है। मैं एक बड़ा महत्वपूर्ण उदाहरण आपको दूँ, हालाँकि वो आदिवासी और गैर आदिवासी दोनों इलाकों से है। हिमाचल में कुल मिलाकर 67 परसेंट जो फॉरेस्ट के अंदर एरिया है। फॉरेस्ट के पास एरिया का मतलब ये नहीं कि वो फॉरेस्ट है।
हम्म।
67 फॉरेस्ट है, पर जो फॉरेस्ट कुल मिला के है वो 25 परसेंट के आसपास, जिसको रियल फॉरेस्ट प्लस 18 परसेंट बाकी जो प्लांटेशन लगा दे वो है। बाकी जंगल के मतलब भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर है। हम हिमाचल में बोलते हैं कि हमारा सबसे बड़ा जमींदार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वहाँ पे, वहाँ पर है।
हम्म।
पर लोगों ने क्या किया कि लोग वहाँ रहते हैं, लोग वहाँ रहते हैं, लोगों ने प्लांटेशन कर दिया, सेब वहाँ पे लगा दिया, लोग रहना शुरू कर दिए, उनको उनके राइट नहीं मिले, वो एफ आर ए के अंदर भी नहीं मिले, पहले भी नहीं मिले। कोर्ट ने क्या बोला, कोर्ट ने बोल दिया कि ये सारा इंक्रोचमेंट है। आप उनको, आप अगर आप फॉलो कर रहे होंगे पिछले चार साल पाँच साल पहले से वहाँ के किसान बहुत बड़ा आंदोलन कर रहे हैं कि वो लोग जंगल को बचा रहे हैं, वो वो जंगल को उजाड़ नहीं रहे हैं। जंगल जंगल Forest Conservation इसका नाम है, एक्ट अगर उसको बचाना है तो हमारा अनुभव क्या बोलता है कि भारत के अंदर जो जंगल है कुल मिलाकर उसका साठ फीसदी और गहन जो जंगल है उसका पचहत्तर फीसदी जो है 214 के आसपास जो आपके ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट्स हैं भारत के वहाँ है। और ये डिस्ट्रिक्ट कौन से हैं जहाँ पर आपके खनिज हैं, भारी वहाँ पे खनन होता है, उसके बावजूद भी वहाँ पे फॉरेस्ट कवर बड़ा है।
हम्म।
क्यों बड़ा है? क्योंकि वहाँ पर के जो आदिवासी हैं, वहाँ के जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, उनकी पार्टिसिपेशन है, उससे स्ट्रेंथन होता है। ये मैं एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। अगर आप इसको स्ट्रेंथन करना है तो आप उनको माइनस नहीं कर सकते हैं, उनको इंक्लूड करना पड़ेगा, एक्टिवली उनकी पार्टिसिपेशन इंश्योर करनी पड़ेगी, तब Forest Conservation होगा। ये बड़ा मज़ेदार है, आप इसका प्रियम्बल पढ़ेंगे तो बड़े अच्छे अच्छे शब्द यूज़ किए हैं कि हम Forest Conservation करेंगे, ये आपका जो कार्बन क्रेडिट करना है, आपने ज़ीरो एमिशन करना है। पर जब इसका बॉडी पढ़ेंगे बिल्कुल कंट्राडिक्टरी, उसमें ऐसा कुछ नहीं है। कंट्राडिक्टरी है कि प्रियम्बल में दिखाने के लिए, क्योंकि आपने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे जाना है, वहाँ आप बोल देंगे हमने अमेंडमेंट कर दिया है, हम जीरो एमिशन 2070 की तरफ जा रहे हैं। पर सच्चाई क्या है, आपने जितने अमेंडमेंट लाए हैं उसमें क्या है कि आपने डी नोटिफाई जो आपका डी फॉरेस्ट करने के ही पूरे दिए हैं। आप समझ नहीं आता, हमारी समझ से बाहर है कि आप ये बोल रहे हैं कि आपने फॉरेस्ट का नेचर चेंज करना है, उसको डी नोटिफाई करना है, डी क्लासीफाई करना है, उसके जरिए एमिशन कम होगा, ये तो समझ से बाहर है। उससे इसकी मंशा चलती है।
सरकार तो ये कह रही है कि जो है नेट ज़ीरो एमिशन करेंगे हम 2075 तक।
हाँ, नेट जीरो एमिशन करेंगे 1.3 मिलियन प्रोबेबल जो एरिया फॉरेस्ट का है उसको डी नोटिफाई करके,
हम्म।
ये तो पता नहीं कौन सा विज्ञान वो प्रयोग करते हैं, ये दिखाने के लिए है, पर जो असल उसका है कि अभी पता चल रहा है कि जो कैलकुलेशंस कर रहे हैं, ये जो बोल रहे हैं कि बॉर्डर एलएसी एलओसी के आसपास का जो एरिया है 1.3 मिलियन आपका जा रहा है, ऑलरेडी जा रहा है, वो कम से कम वो जा रहा है। यही नहीं है, एक बहुत खतरनाक क्लॉज इसके अंदर जो है, जो ये बोलता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कभी भी फ्यूचर में जो उसको लगे वो नोटिफाई कर सकती है कि इन एरियाज़ को आपने फॉरेस्ट से बाहर कर देना है।
हम्म।
ये एक तरह से खुली छूट मिल जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को भी नहीं वो पूछेगी, लोकल बॉडीज़ को भी नहीं पूछेगी, आदिवासी की पंचायत को भी नहीं पूछेगी, आदिवासी को भी नहीं पूछेगी। कल को उसको लगेगा कि छत्तीसगढ़ में कोई माइन मिल गई है कोल की और अदानी साहब को वो देनी है, तो वो इस एक्ट का फ़ायदा लेते हुए वो वो उसको कर देंगे।
हम्म। तो आ, अब आते हैं अगले सवाल पे ना। जो जंगलों से जो जुड़ा हुआ सवाल है उसमें भी जो आता है वो एक सवाल जो है हम ये कहें एनिमल और ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट का सवाल है, है ना। आ, मतलब हम झारखंड के इलाकों में देखते हैं तो वहाँ पे हाथी और आदमी के बीच का कॉन्फ्लिक्ट का है, है ना। उसी तरीके से आप जो बाकी जगहों पे जाएंगे तो टाइगर्स के रिजर्व में टाइगर और ह्यूमन का कॉन्फ्लिक्ट है। आ, आप बाकी जगहों पे जाएंगे भालू जैसे जो जानवर है उनका कॉन्फ्लिक्ट का सवाल है। तो और आप लोग आपने ये जो आपने जो सुझाव दिए हैं उसमें ये भी कहा है कि ये जो ह्यूमन और एनिमल का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बढ़ेगा, क्यों है ऐसा?
पहले तो ये तमाम जानवरों के साथ मानवों का आपने बहुत अच्छा शूट किया, ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट है ये, ये वाइल्ड लाइफ की प्रॉब्लम नहीं है, ये कॉन्फ्लिक्ट है। ये ये elephant, lion, tiger, wild वो इवन मंकी, सबसे बड़ा इसका उदाहरण मंकी मीनास जो पूरे नॉर्थ से लेके साउथ तक है। ये अब आ, हमारा तो करोड़ ऑफ रुपीस का एनुअली वहाँ पे नुकसान होता है।
आप लोगों के यहाँ पे तो फसलें तबाह कर देते हैं ना।
उसका कारण क्या है? उसका कारण बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न ये पूछा है, इसके अंदर भी है कि एफॉरेस्टेशन करनी है, नए जंगल लगाने हैं। और नए जंगल कौन से लगाने हैं? पहला तो इसके अंदर ये बोला गया है कुल के तौर पर कि, कि प्राइवेट को बुलाएंगे, कॉर्पोरेट को बुलाएंगे, आपने फॉरेस्ट कवर बढ़ाना है तो आप किससे करवाएंगे, उनसे करवाएंगे। तो वो जब करवाएंगे, टिपिकल एग्जांपल हिमाचल का है जिसमें मैं बाद में आऊँगा, पर ये क्या बोलता है, टीक लगाएंगे, यूकलिप्टस लगाएंगे।
हम्म।
जैसे हिमाचल में लगाया पाइनस, चीड़ जिसको आप बोलते हैं।
हम्म।
इन तीनों को आप देखेंगे, पहली बात ये जो मोनोकल्चर है वो फॉरेस्ट नहीं है, that is dangerous for forest. Multiculture चाहिए ना, बिल्कुल।
जंगल में तो कुछ भी उग जाता है ना।
जब मोनोकल्चर आप करते हैं तो इनकी कैनोपी के नीचे जिसको आप बोलते हैं सेकेंडरी आपको ग्रोथ जो होती है, वेजिटेशन, सेकेंडरी वेजिटेशन है, झाड़ियाँ होना, छोटे प्लांट होना, घास होना।
एक दर्शकों को हम बता दें कि मोनोकल्चर का मतलब ये है कि एक खास इलाके में सिर्फ एक ही तरीके के पेड़ लगाए जाएंगे। उत्तराखंड में चीड़ और देवदार के पेड़ जो है एक समय में लगाए गए और वहाँ के जो बड़े एनवायरमेंटलिस्ट थे सुंदरलाल बहुगुणा, उन्होंने कहा कि पहाड़ों को बर्बाद करने के पीछे ये चीड़ और देवदार ही थे।
हाँ, आप सही बोल रहे हैं, वो चीड़ से ही मैं शुरू कर रहा हूँ।
जी, अब
चीड़, इवन यूकलिप्टस अगर आप देखेंगे तो उनके नीचे कुछ नहीं होता है, जब नीचे कुछ नहीं होगा, सेकेंडरी वेजिटेशन नहीं होता है, तो जो वाइल्ड लाइफ है उनका आहार वो क्या खाएंगे, उनका भोजन वो वहाँ पे नहीं होता है। जो पूरा हिमाचल में हमने देखा, पाइनस से वाटर लेवल नीचे गया, फॉरेस्ट फायर बढ़ा और उससे उनका जो भोजन था वो कम हुआ और सेकेंडरी ग्रोथ से वो प्लांट्स पैदा नहीं हुए जो उनके फूड हैबिट्स के अंदर थे। इसके चलते कि पूरे का पूरा जो मंकीज थे वो जंगल से निकल कर आए आपके शहरों की तरफ।
शहरों की तरफ।
ये होने वाला है पूरे भारत के अंदर। जब मोनोकल्चर होगा, सेकेंडरी ग्रोथ नहीं हुई, सेकेंडरी वेजिटेशन नहीं होगा, इससे जो वहाँ का वाइल्ड लाइफ, जिसका वाइल्ड लाइफ जिसके लिए आप बोल रहे हैं, वाइल्ड लाइफ सिर्फ प्लांट्स नहीं है ना, वो पूरे का पूरा वाइल्ड लाइफ है, उसके लिए जब वो आपको आहार नहीं मिलेगा, वो बाहर आएगा, जब बाहर आएगा तो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगा।
पश्चिम। हम्म, हम्म, हम्म।
जो पूरे का पूरा नॉर्थ इंडिया में हो रहा है, जो उत्तराखंड जिसका आपने उदाहरण दिया है, तो ये अनप्लान्ड अनसाइंटिफिक प्लांट है। वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट के अंदर वो फॉरेस्ट में रहे, उनका जो नेचुरल प्रीडेटर्स हो, नेचुरल चेक जिसको बोलते हैं, चेक एंड बैलेंस ही जो नेचर में है वो हो, उनका फूड चेन आप इंश्योर करें। मोनोकल्चर से उनका फूड चेन इंश्योर नहीं होगा। मोनोकल्चर से तो आप फूड चेन को डिस्टर्ब कर रहे हैं, वो जब डिस्टर्ब होंगे तो वाइल्ड लाइफ का जो फूड चेन डिस्टर्ब होगा तो उसमें कोई एक एनिमल का पॉपुलेशन ग्रो हो जाएगा, दूसरे का कम हो जाएगा, तो वो कॉन्फ्लिक्ट ह्यूमन के साथ भी आएगा, नेचर के साथ भी आएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बहुत सारे लोग डिस्कशन से मिस कर रहे हैं, आपने उसको उठाया है। ये लॉन्ग टर्म में आज पता नहीं चलेगा, आज से दस साल बाद बाद जब हम यूकलिप्टस के जंगल देखेंगे, सिर्फ टीक के जंगल देखेंगे, तब हमें समझ आएगा कि यहाँ का जो एनिमल है वो कहाँ गया। वो फिर आएगा सिटी में, वो सड़क पे आएगा, तब हम ह्यूमन बोलेंगे कि वो हमारे हैबिटेशन में आ रहा है, जो कि गलत है, हमने उसका हैबिटेशन डिस्ट्रॉय किया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, फॉरेस्ट नेचुरल फॉरेस्ट हो, और वो बचेगा तब जब फॉरेस्ट में रहने वाले जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, जो आदिवासी है, उनकी इन्वॉल्वमेंट होगी, वो उस महसूस करेंगे, उनकी संपदा है, उसका संरक्षण भी करेंगे, ये जो बोल रहे हैं संवर्धन भी करेंगे।
शुक्रिया विक्रम सर। तो ये थे विक्रम सिंह।
Thank you.
बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ।